अब हम समझेंगे कि मैं कितने तरह का माइक यूज़ करता हूँ। पांच माइक्स है मेरे पास, तीन डायनामिक माइक है, दो कंडेंसर माइक है। ये एक कंडेंसर माइक है जिसमें मैं अभी रिकॉर्ड कर रहा हूँ। ये बहुत बेसिक माइक था, मैंने स्कारलेट का बंडल लिया था सबसे पहले, उसमें हेडफोन माइक सब कुछ मुझे मिल गया था। सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और बेल आइकन दबाएं हमारी हर वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सही ढंग से संगीत को सीखने और समझने के लिए Indian music art mobile application download करें। तो ये बात समझते हैं कि मैं दो तरह का माइक क्यों यूज़ कर रहा हूँ। कंडेंसर माइक बहुत अच्छा होता है, बहुत सेंसिटिव होता है कोई भी चीज़ रिकॉर्ड करने के लिए, लेकिन लाइव के लिए बड़ी मुश्किल हो जाती है। लाइव अगर मुझे दो तीन चीज़ें एक रूम में ही रिकॉर्ड करना है तो कंडेंसर से बहुत मुश्किल हो जाता है रिकॉर्ड करना। या तो आप सिर्फ एक ही माइक रखिए और अपना जो डिस्टेंस है वोकल सबसे सामने रखिए, थोड़ा दूर रखिए तबला, थोड़ा दूर हारमोनियम। मेरे पास जो है लाइव के इंस्ट्रूमेंट्स, इस तरीके से सोचकर आप बना सकते हैं। नहीं तो अगर आप अलग-अलग सभी चीज़ों पे आप माइक रखेंगे तो डायनामिक माइक आपको यूज़ करना पड़ेगा। जैसे लाइव शो में जो होते हैं ना, डायनामिक माइक यूज़ होते हैं। मुझे, मैं हारमोनियम बजा करके जो यूट्यूब ट्यूटोरियल बनाता हूँ वो डायनामिक माइक ही है, उस पर ज़्यादा सुविधा होता है मुझे। कंडेंसर पे भी बना सकते हैं, पर उसमें क्या होता है कि हारमोनियम की आवाज़ बहुत ज़्यादा आती है मेरे हिसाब से, तो मैं इसलिए मैं डायनामिक माइक यूज़ करता हूँ। डायनामिक में भी बहुत अच्छे अच्छे माइक है, सबसे कम प्राइस की है। मैं एक ही ब्रांड यूज़ कर रहा हूँ, शुरे। शुरे का जो है मैं S V two two hundred है, उसकी प्राइस लगभग फोर्टीन हंड्रेड के आसपास ऐसे है। फिर उसके बाद Shure P G A fifty eight है मेरे पास, उसकी प्राइस चार साढ़े चार हज़ार ऐसे है। फिर एस एम फिफ्टी एट है, उसकी प्राइस आठ हज़ार साढ़े आठ हज़ार ऐसे है। ये तीनों डायनामिक माइक है। कंडेंसर माइक में ये स्कारलेट का है, बहुत बेसिक है, और दूसरा रोड एन टी वन ए मैं यूज़ कर रहा हूँ। अगर मुझे कोई प्रोफेशनल सॉन्ग या कवर सॉन्ग अगर अच्छे ढंग से एक अच्छे लेवल अच्छे साउंड में रिकॉर्ड करना होता है तो मैं Rode N T one A use करता हूँ। ऐसे ये भी कंडेंसर माइक बहुत अच्छा है, अगर सही ढंग से रिकॉर्ड किया जाए तो इससे भी बहुत अच्छा आउटपुट आता है। मार्केट में और भी है कंडेंसर माइक, दो हज़ार, ढाई हज़ार, तीन हज़ार, ऑडियो टेक्निका, ये सभी के रेंज के अच्छे अच्छे ब्रांड हैं जिसमें आप अगर सही ढंग से रिकॉर्ड करें तो बहुत अच्छा आउटपुट आता है। तो समझने वाली बात यह है कि कौन सा माइक आप यूज़ करेंगे। अगर आपको कवर सॉन्ग बनाने हैं, अगर पहले से एक म्यूज़िक ट्रैक सेटल आप बना चुके हैं एक म्यूज़िक ट्रैक, और आपको अगर वोकल रिकॉर्ड करना है सिर्फ, वो भी बहुत अच्छे ढंग से, देन आपको कंडेंसर माइक ही लेना चाहिए। लेकिन अगर आप ये सोच रहे हैं कि मैं लाइव कुछ इंस्ट्रूमेंट यूज़ करूं, जैसे तीन चार चीज़ें, जैसे ज़्यादातर क्लासिकल में होते हैं गज़ल्स ये सब, तो आप अच्छा डायनामिक माइक यूज़ कीजिए तो ज़्यादा बेटर है। डायनामिक माइक से क्या होता है, आप कवर सॉन्ग भी रिकॉर्ड कर सकते हैं।
पर इससे जो रिकॉर्ड होता है ना, इसके साथ आप बहुत ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं कर सकते, एक लिमिटेशन है। तो समझदारी के साथ जो आपको ज़रूरत है उसके हिसाब से आप माइक्स यूज़ कर सकते हैं। शुरुआत के लिए मैं कहूँगा कि आप एक डायनामिक भी रखिए, एक कंडेंसर भी रखिए, दोनों ही कम प्राइस के रखिए। अपने ज़रूरत के हिसाब से आप सीखिए चीज़ों को। धीरे धीरे जब आप सीखेंगे तो आप समझ पाएंगे कौन से माइक कब यूज़ किए जाते हैं। अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो हमें सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और दिल में जो भी सवाल है आप कमेंट करें। आप हमें फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं।